अगर आप टैरो में, ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज़ भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा और अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा, जा सकते हैं, ये सारी चीज़ें भी इसमें कवर्ड हैं और इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में डाउट्स आ रहे हैं, सवाल आ रहे हैं, तो आप मेरा फ्री वेबिनार ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि अगर आपका टैरो ऑकल्ट में इंटरेस्ट है और अभी आप नहीं भी सीखने के मूड में हैं, तब भी आप फ्री वेबिनार ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इसी से ही रिलेटेड आपको जानने को मिलेंगी। एंड आप डायरेक्टली हमें कॉल करके भी अपनी क्वेरीज क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Pick a card reading. इस बारी की Pick a card reading का टॉपिक है Kya Woh Wapis Aayenge. तो आपके कोई लव्ड वन हैं जिनसे आपका breakup हो गया या फिर किसी भी लेवल पे किसी भी वजह से दूरी हो गई और आपके मन में ख्याल आ रहा है पता नहीं आपका उनके साथ रिकन्सिलिएशन होगा या नहीं होगा, वो वापस आएंगे या नहीं आएंगे, उनका क्या नेक्स्ट एक्शन होगा, आप दोनों का एक साथ क्या फ्यूचर होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है और ये एक Timeless reading है। तो जब भी भी ये सवाल आपके मन में आते हैं या फिर इस फेज से आप गुजर रहे हैं, ये रीडिंग आपके सामने आती है, इन्हीं सवालों के जवाब आपको इस रीडिंग में मिल सकते हैं। और इन्हीं सवालों के जवाब जानने के लिए आपको इन तीनों में से एक पाइल को चूज़ करना पड़ेगा। और पाइल सिलेक्शन के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं। First is intuitive method and the other one is आपके नेम का फर्स्ट लेटर। तो सबसे पहले हम इंट्यूटिव मेथड के हिसाब से देख लेते हैं। Pile 1 में हमारे पास मोव कलर का नेल पेंट है, Pile 2 में हमारे पास वाइट कलर का नेल पेंट है एंड Pile 3 में हमारे पास मैरून कलर का नेल पेंट है। आपने आंखें बंद करनी है, जिनके बारे में भी आप जानना चाहते हैं आपने उनको विजुलाइज करना है और आंखें खोलते ही जो भी पाइल आपको सबसे पहले अट्रैक्ट करता है, सबसे पहले दिखता है, आपने उसको चूज़ कर लेना है। आपने कलर से या फिर किसी भी और चीज़ से बायस नहीं होना है। जब भी भी हम बहुत टाइम लगाते हैं ना चूज़ करने में, तभी हम कंफ्यूज होते हैं। I know ये बात मैं हरदम हर टाइम बोलती हूँ, फिर भी मैं रिपीट कर रही हूँ क्योंकि हो सकता है कुछ नए व्यूअर्स हों। एंड अगर आपको इंट्यूटिव मेथड डिफ़िकल्ट लगता है, आप अपने नाम के फर्स्ट लेटर के हिसाब से भी पाइल को चूज़ कर सकते हैं। अगर आपके नाम का first letter A D G J M P S V Y से शुरू होता है, आपके लिए Pile 1 है। अगर आपका नाम का first letter B E H K N Q T W Z से शुरू होता है, आपके लिए Pile 2 है। और अगर आपके नाम का first letter C F I L O R U X से शुरू होता है, आपके लिए Pile 3 है। I hope कि आपने पाइल चूज़ कर लिया है और अगर नहीं किया है आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और you can take your own time in choosing the pile. तो चलिए जी, मैं आपको आपकी रीडिंग में मिलती हूँ।
अगर आपने Pile 1 यानी कि मोव नेल पेंट को चूज़ किया है या फिर आपके नेम का first letter A D G J M P S V Y में से एक है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 1 की कार्ड्स क्या कहते हैं। आप दोनों के बीच में रिकन्सिलेशन होगा या नहीं होगा, वो वापस आएंगे नहीं आएंगे, इस relationship का क्या फ्यूचर है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि अभी हाल फिलहाल के लिए देखें तो आप दोनों में से किसी एक ने लिटरली गिव अप कर दिया है। आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि आप देख रहे हैं। और ये कार्ड कहता है कि पीछे हो सकता है आपने आउट ऑफ द वे जाके एफर्ट किया, आप बहुत हर्ट हो रहे थे, बहुत परेशान हो रहे थे, लेकिन आपने गिव अप नहीं किया, बहुत स्ट्रेंथ स्टेमिना के साथ आपने चीज़ों को डील किया। किंग ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली भी you know आपने चीज़ों को डील किया, आप किसी भी चीज़ से डरे नहीं, आप किसी भी चीज़ से हार नहीं मानी, आप बहुत ही एक बोलते हैं ना रिस्क भी आपने लिया, आपने एक जिसे बोलते हैं जुआ भी इस relationship से रिलेटेड खेला। डेथ रिवर्स का कार्ड कहता है कि जब एंडिंग हो गई तब भी आपने एंडिंग नहीं मानी और बहुत एक अटैचमेंट आपके मन में आपके partner के लिए है जिसको आप let go नहीं कर पा रहे हैं। हो सकता है कि आपके लव्ड वन आपको बहुत समझा रहे हों और आपको बोल रहे हों कि let go कर दें, लेकिन आप let go नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे डेविल रिवर्स का भी कार्ड कहता है आपको ऐसे लग सकता है कि आपको उनकी आदत पड़ गई है, बहुत ज़बरदस्त एक एडिक्शन आपकी उनके लिए है, बहुत एक ऑब्सेसिव, बहुत एक पॉजेसिव सी एनर्जीज हैं। आप डिस्कनेक्ट करना भी चाहें तो आप डिस्कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। और अगेन मैं कहूँगी डेथ एंड डेविल रिवर्स के कार्ड्स इसी चीज़ को कंफर्म करते हैं कि आपकी अटैचमेंट कुछ ज़रूरत से ज़्यादा ही उनके साथ है। और जो भी रीज़न रहा हो, यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है अभी हाल फिलहाल के लिए आप थोड़ा सा मायूस हो रहे हैं, गिव अप कर रहे हैं, परेशान तो आप काफ़ी टाइम से होंगे ही, जब ये relationship एंड हुआ तब से ही हो रहे हैं, लेकिन अभी थोड़ा सा you know एक गिव अप वाली एनर्जीज हैं। पीछे हो सकता है जो भी आप दोनों के बीच में सिचुएशन सिनेरियोज रह रहे थे आप गिव अप नहीं कर रहे थे और अभी किसी लेवल पे आप गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। जस्टिस का कार्ड कहता है हो सकता है अभी आपको ऐसा लग रहा हो या आगे आपको लगे कि भाई डिसीजन चॉइस ले लेना चाहिए, अब बहुत हो गया, थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाहिए। तो ये थी Pile 1 आपकी एनर्जीज। आपके partner के लिए यहाँ पे द माइजर एंड क्रिएटर के कार्ड्स हैं। I don't know माइजर के कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इसमें जो फिगर हैं इनके पास बहुत सारा खजाना है, सोना है और सारे ही खजाने को ये बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। माइजर के लिटरल मीनिंग को देखें तो कंजूस होता है और ये कहीं you know अपना खजाना, अपना सोना, जो भी इनके पास वेल्थ है उसको शेयर नहीं करना चाह रहे हैं, बहुत कंजूस हो रहे हैं। और आपके partner के लिए देखें तो कहीं उनके मन में आपके लिए बहुत प्यार है, love है, feelings हैं और उनको ऐसे लगता है कि आप उनकी रियल वेल्थ हैं, लेकिन कहीं वो आपको शो नहीं कर रहे हैं, आपको ज़ाहिर नहीं होने दे रहे हैं, अपनी feelings, अपनी इमोशंस को एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। द क्रिएटर का कार्ड कहता है आपके साथ फ्यूचर क्रिएट करना चाहते हैं, relationship क्रिएट करना चाहते हैं, बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आपके लिए महसूस करते हैं और कहीं वो भी बहुत बोल्डली, बहुत करेजियसली जो भी इश्यूज, मसले हैं उनको अपफ्रंट होके डील करके इस relationship में चीज़ों को बेटर करना चाहते हैं। और शायद हो सकता है कि नियर फ्यूचर में वो एक्शन इनिशिएटिव भी लें। मैं शायद इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अभी मुझे आउटकम के कार्ड्स देखने हैं, फ्यूचर के कार्ड्स देखने हैं। ये कार्ड्स देखने के बाद मैं आपको क्लियरली बताऊंगी कि इस relationship में क्या हो रहा है। लेकिन अभी के लिए आपके partner डेफिनेटली इस relationship में एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं। जो भी प्रॉब्लम्स हैं, इश्यूज हैं, मसले हैं, उन सबको बहुत करेजियसली अपफ्रंट होकर डील करना चाह रहे हैं, आपके साथ relationship फ्यूचर क्रिएट करना चाह रहे हैं। अब देखिए फ्यूचर के लिए यहाँ पे रिंग एंड एंकर के कार्ड्स हैं। रिंग कहीं कमिटमेंट की बात करता है, रिंग का कार्ड कहीं एंगेजमेंट मैरिज की बात करता है, रिंग का कार्ड कहीं लिव इन की भी बात करता है और रिंग के साथ एंकर का कार्ड लॉन्ग टर्म की बात करता है, कहीं you know fixated होने की बात करता है, कहीं एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी की भी बात करता है। इन दोनों कार्ड्स को कंबाइन करके रीड करें तो डेफिनेटली आप दोनों के बीच में चीज़ें बेटर होती हुई दिख रही हैं, रिकंसिलिएशन होता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये दोनों कार्ड्स कहीं मैरिज की भी बात करते हैं और लॉन्ग टर्म कमिटमेंट की बात करते हैं, लॉन्ग टर्म एक दूसरे के साथ रहने की बात करते हैं। साथ ही यहाँ पे माउंटेन का भी कार्ड है, तो देखिए ये चीज़ें होंगी, यानी कि मैरिज हो सी, हो सकती है, पॉसिबिलिटी है, एंगेजमेंट होने के चांसेस हैं, लिव इन रहने के चांसेस हैं, कहीं एक दूसरे के साथ लॉन्ग टर्म रहने के चांसेस हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड काफ़ी चैलेंजेस भी रहते हुए दिख रहे हैं, कुछ इश्यूज, कुछ मसले भी रहते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए माउंटेन का कार्ड एक तरीके से गाइडेंस भी दे रहा है कि अगर डिटर्मिन्ड रहे, अगर will power रखी, अगर पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखा, तो डेफिनेटली आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन होगा और मैरिज, एंगेजमेंट, लिव इन के बहुत सारे चांसेस रहते हुए दिख रहे हैं। कहीं long term stability, long term security इस relationship में होने के बहुत सारे चांसेस रहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे एग्जिस्टेंस का कार्ड भी यूनिवर्स के फेवर करने की बात करता है, लक या फिर किस्मत का साथ देने की बात करता है। और दूसरा मतलब एग्जिस्टेंस का होता है कि कॉस्मिक स्पेस में कहीं आप दोनों का relationship एक साथ एग्जिस्ट करता है, तो थोड़ा सा भी पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखेंगे, स्पिरिचुअल रिलीजियस एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करेंगे और लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्रैक्टिस करेंगे, डेफिनेटली आप इस फिजिकल प्लेन में भी अपने relationship को मैनिफेस्ट कर पाएंगे। द ड्रीम का कार्ड कहता है जो भी आपकी ड्रीम है इस relationship से रिलेटेड, डेफिनेटली अगेन मैं कहूँगी उसको आप मैनिफेस्ट कर पाएंगे, उसको आप रियलिटी में कन्वर्ट कर पाएंगे। और ड्रीम का कार्ड किसी चीज़ के खुलने की भी बात करता है। हो सकता है कि कोई ऐसी बात आप दोनों के बीच में है जो you know आप लोगों ने क्लियर नहीं करी है या फिर किसी भी तरीके की सीक्रेसी या तो आप या आपके partner मेंटेन कर रहे हैं और हो सकता है इसकी वजह से ही आप दोनों के बीच में इश्यूज मसले रह रहे हैं। तो रीज़न जो भी हो, कहीं चीज़ें क्लियर आउट होती हुई दिख रही हैं। और फिर से मैं कहूँगी पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें, यूनिवर्स पे फेथ रखें, लॉ ऑफ अट्रैक्शन प्रैक्टिस करें, डेफिनेटली इस relationship को आप रियलिटी में मैनिफेस्ट कर पाएंगे। हमने देखा नाइन ऑफ वॉन्ड्स के कार्ड में कि आप मायूस हो रहे हैं, गिव अप कर रहे हैं। आप गिव अप ना करें। और देखिए, जब मैं कहती हूँ कि आप गिव अप ना करें, इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने partner को चेज़ करना शुरू कर दें, आप लिटरली you know उनको बहुत ज़्यादा कॉल करना शुरू कर दें या आप अपनी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स लेना शुरू कर दें। नाइन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड गिव अप की बात करता है, तो मतलब आप मन से, दिल से गिव अप ना करें, आप यूनिवर्स पे फेथ रखें। तो ये था Pile 1 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो नीचे कमेंट सेक्शन पे मुझे ज़रूर बताएं। अगर आपने Pile 2 यानी कि वाइट नेल पेंट को चूज़ किया है या फिर आपके नाम का first letter B E H K N Q T W Z में से एक है, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 2 की कार्ड्स क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है। Kya Woh आपकी लाइफ में वापस आएंगे? क्या आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन होगा? तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है सेवन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स। ये कार्ड कहीं चीटिंग की बात करता है, ये कार्ड कहीं एस्केपिज्म वाली एनर्जीज की भी बात करता है, ये कार्ड कहीं अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं डील करने की भी बात करता है, ये कार्ड थोड़ा सा मैनिपुलेट करने की बात करता है, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करने की बात करता है। और इनमें से ही एक रीज़न आप दोनों के बीच में दूरी का, relationship के एंड होने का रहा होगा। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली चीटिंग हो सकती है और मैंने हमेशा अपने वीडियोज़ में कहा है कि चीटिंग सिर्फ थर्ड पार्टी या फिर रोमांटिक ट्रायंगल नहीं होता है। जब partner बार-बार झूठ बोल रहे हैं वो भी चीटिंग होता है, अपनी टाइम एनर्जी नहीं दे रहे हैं वो भी चीटिंग है, ऑपोजिट सेक्स में ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं या फिर आपके अलावा किसी और को ज़्यादा प्रायोरिटाइज कर रहे हैं आप या आपके partner, ये भी चीटिंग है। तो जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने आपको कहा, तो किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की या तो चीटिंग आप दोनों के बीच में रही या फिर आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक प्यार से डर रहे थे, कहीं अपनी feelings अपनी इमोशंस को नहीं एक्सेप्ट कर रहे थे, एक्नॉलेज कर रहे थे, कहीं प्यार से भाग रहे थे, तो कहीं देखिए ये भी एक रीज़न रह सकता है। हो सकता है आप दोनों में से कोई एक बहुत मैनिपुलेट कर रहे थे चीज़ों को, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे थे। तो फिर से मैं कहूँगी कि इनमें से कोई भी रीज़न आप दोनों के बीच में breakup का रहता हुआ दिख रहा है। फाइव ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है लिटरली कुछ के लिए हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे जन को सोशल मीडिया पे ब्लॉक किया या फिर बिल्कुल दरवाज़ा एक दूसरे के बीच का बंद कर दिया। और हो सकता है कि आप दोनों में से किसी एक ने दूसरे को अवॉइड करना शुरू कर दिया, निगलेक्ट करना शुरू कर दिया, अपनी एक्टिविटीज़ में, अपनी चीज़ों में इंक्लूड करना बंद कर दिया। और अभी हाल फिलहाल थोड़ी सी एक एंग्शियस एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे हो सकता है कि आप उनके मैसेज का वेट कर रहे हैं, उनकी तरफ से किसी एक्शन इनिशिएटिव का वेट कर रहे हैं, या पीछे आपने उनको बहुत मैसेजेस किए, बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से एक इमेच्योर तरीके से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स लिए, और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज़ एक एंग्शियस एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं। या तो ओवर एक्साइटेड हो जाते हैं या फिर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट बहुत लो हो जाता है आपका। तो फिर से क्लियर कर दूं, या तो आप उनके मैसेज, कॉल और उनकी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव का वेट कर रहे हैं, नहीं आ रहा है, या फिर you know आप करना चाह रहे हैं, अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, या आपने बहुत ज़्यादा मैसेजेस और कॉल उनको करे, आपको जवाब नहीं मिला और आगे अब आपको ऐसा लग रहा है इस टाइम पे कि आप विड्रॉ कर लें, बहुत हो गया, आप एक्शन इनिशिएटिव्स अपनी तरफ से नहीं लेना चाह रहे हैं और थोड़ा सा you know अपनी feelings, अपनी इमोशंस को कंट्रोल करके बहुत मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, क्योंकि पाइल टू आपको बहुत ज़्यादा इस टाइम पे लग रहा होगा कि आपकी तरफ से काफ़ी इमेच्योर एनर्जीज रहीं। कुछ के लिए देखिए partner की भी इमेच्योर एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपकी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। तो फिर से मैं कहूँगी इमेच्योरिटी भी एक रीज़न आप दोनों के बीच में breakup का या दूरी का रह सकता है। और कहीं बहुत ज़्यादा पाइल टू आपको ऐसा लग रहा है अभी कि आप मैच्योरिटी से चीज़ों को डील करें, आप बहुत सिस्टमैटिकली और बहुत डिसिप्लिन तरीके से अपनी लाइफ में चीज़ों को डील करें, आप अपनी इमोशंस, अपनी feelings को थोड़ा सा कंट्रोल में रखें। आपके partner के लिए यहाँ पे द बर्डन और स्लोइंग डाउन का कार्ड है। तो देखिए अभी तक मैंने बहुत एक जनरल आपको चीज़ें बताई आप लोगों के relationship के बारे में। अभी हम यहाँ पर स्पेसिफिकली आपके partner की एनर्जीज देख रहे हैं और आपके partner के लिए the burden and slowing down के cards हैं। और ये cards कहते हैं कि आपके partner बहुत एक प्रेशर, टेंशन, स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं, स्पेशली अगर उनकी तरफ से चीटिंग रही, उनकी तरफ से अनफेयर एनर्जीज रही, तो इस चीज़ का एहसास उनको होता हुआ दिख रहा है, इस चीज़ की रियलाइजेशन होती हुई दिख रही है, वो बहुत परेशान होते हुए दिख रहे हैं। लेकिन जितना भी वो परेशान हो, वो कहीं जल्दबाजी में इम्पल्सिव होके कोई भी चीज़ नहीं करना चाह रहे हैं। स्लोइंग डाउन का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि बहुत धीरे-धीरे चीज़ों को अच्छे से समझ के और बहुत एक you know stability, security के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं। यानी कि उनको स्टेबिलिटी चाहिए, सिक्योरिटी चाहिए, और कुछ चीज़ों को लेकर जब तक वो हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो गए वो इस relationship में आगे नहीं बढ़ना चाह रहे हैं। अगेन जितना भी प्रेशर, जितना भी स्ट्रेस वो महसूस कर रहे हों। और अब देखते हैं कि आप दोनों के बीच में आगे क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे येस का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन हो तो सकता है, लेकिन you know चीज़ें कहीं बेटर नहीं होती हुई दिख रही हैं। माइस का कार्ड कहता है एक एंजाइटी, एक एंग्शियस एनर्जीज बनी ही रहेंगी। एंड यहाँ पे शील्ड का कार्ड कहता है कि शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत कॉशियस हो रहे हैं। स्पेशली देखिए पाइल टू क्या होता है ना, जब partner ने चीटिंग करी या फिर हमारी तरफ से भी अगर किसी भी लेवल पे चीटिंग हुई तो वो ट्रस्ट, वो कॉन्फिडेंस नहीं बिल्डअप हो पाता है। और अगर ऐसे सिचुएशन में हम साथ भी हो जाते हैं, डीपर लेवल पे एक मिसट्रस्ट रहता है, हम डाउट करते रहते हैं और कहीं यही डाउट, यही मिसट्रस्ट एक एंग्जाइटी क्रिएट करता रहता है और साथ होने के बावजूद भी ये relationship लॉन्ग टर्म के लिए नहीं चल पाता है। कहीं जैसे बोलते हैं ना धागा या रस्सी बहुत कच्ची हो गई तो थोड़ा सा भी कुछ एक्सटर्नल फ्रंट से हुआ तो वो टूट जाएगी। तो इसी तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। शील्ड का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि आप दोनों में से कोई एक अपने आप को बहुत प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। और स्पेशली मैंने देखा है relationship में जब बहुत एफर्ट करा होता है या फिर बहुत हर्ट हो गए होते हैं, बहुत कॉशियस होके आगे बढ़ते हैं, कहीं फिर से हर्ट ना हो जाएं, कहीं फिर से तकलीफ़ ना हो, वो तकलीफ़ दोबारा से नहीं एक्सपीरियंस करना चाहते हैं। तो कुछ ऐसी सी एनर्जीज रह रही हैं। अगेन मैं कहूँगी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत ज़्यादा खुद को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं, अपने दिल को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, हर्ट नहीं होना चाह रहे हैं और कहीं you know anxiety भी हो रही है। और ये कार्ड कहते हैं कि हो सकता है आप दोनों की बातचीत हो, लेकिन एक साथ आप लोग नहीं होते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए आउटकम के कार्ड में पेशेंस एंड द टेम्पट्रेस के कार्ड्स भी इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करते हैं कि अभी तो आप लोग एक साथ नहीं हो रहे हैं और कहीं बहुत एक आप दोनों में से किसी एक जन के इंटेंशंस, मोटिव्स इतने ठीक नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। अब सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस की भी वजह से ऐसा हो सकता है, या हो सकता है कि कोई तीसरा इंसान है आपको आपके relationship में जो नेगेटिवली आप दोनों में से किसी एक को इन्फ्लुएंस कर रहा है, जिसकी वजह से इश्यूज, मसले हो रहे हैं। तो देखिए जो भी हो, कहीं फ्यूचर के कार्ड्स और आउटकम के कार्ड नहीं कह रहे हैं कि आप दोनों साथ में होंगे या फिर आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन होगा। और यहाँ पे येस का कार्ड कहता है कि अगर हो भी गया तो वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं आप दोनों के relationship में रहती हुई दिख रही है। Constant fear, constant anxiety, constant restlessness बनी रहेगी और वो एक ट्रस्ट, वो एक फेथ, वो एक कॉन्फिडेंस दूसरे जन पे नहीं आ पाएगा। और पेशेंस का कार्ड एक तरीके से गाइडेंस भी देता है कि थोड़ा सा सब्र करें, थोड़ा सा बैक सीट लें। और इनफैक्ट पाइल टू आप ऐसा सोच भी रहे हैं एंड अपने आप को अच्छे से हील करें, अपने और ऑप्शंस को एक्सप्लोर करें, अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे ज़्यादा फोकस करें और जो लाइफ की चीज़ें हैं उन पे ज़्यादा फोकस करें। और अभी के लिए आपको इस relationship में वापस जाना ही नहीं चाहिए। अगर आपके partner वापस आ भी जाते हैं तो। हालांकि देखिए अगर cards देखूं तो फिर से मैं कहूँगी वापस आते हुए नहीं दिख रहे हैं, लेकिन अगर आ भी जाते हैं तो आपको उनके साथ रिकन्सिलिएशन नहीं करना चाहिए क्योंकि आप खुश उनके साथ नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था Pile 2 आप लोगों के लिए रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने Pile 3 यानी कि मैरून नेल पेंट को चूज़ किया है या फिर आपके नाम का first letter C F I L O R U X से शुरू होता है तो ये रीडिंग आपके लिए है। और चलिए देखते हैं Pile 3 की cards क्या कहते हैं, जिनके बारे में भी सोचकर आपने ये पाइल चूज़ किया है, उनके साथ आपका रिकन्सिलिएशन होगा या नहीं होगा, वो आपकी लाइफ में वापस आएंगे नहीं आएंगे, आप दोनों का क्या फ्यूचर है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि अभी इस टाइम पे इमोशनली आप बहुत लो फील करते हुए दिख रहे हैं, बहुत आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि एक डिप्रेसिव सी एनर्जीज हैं। देखिए अदरवाइज देखें तो डिप्रेशन वर्ड हमें नहीं यूज़ करना चाहिए, यहाँ पे मैं सिर्फ एक्सप्लेन करना चाह रही हूँ कि इमोशनली बहुत लो फील करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स का भी कार्ड कहता है शायद ओवर थिंक कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, हो सकता है कि रात को अच्छे से सो भी ना पा रहे हों। और यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों के बीच में रीज़न breakup का शायद एक्सटर्नल फैक्टर्स रहे होंगे, एक्सटर्नल पॉलिटिक्स, एक्सटर्नल मैनिपुलेशन रही होगी। होता है ना कभी-कभी कि आप दोनों एक दूसरे को लेकर क्लियर हैं, लेकिन पेरेंट्स या फिर रिलीजन या सोसाइटी या फिर कोई भी एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं जिसके वजह से कपल्स में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, इश्यूज हो गए, मसले हो गए, तो वो एक रीज़न ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। यहाँ पे पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है इमेच्योर एनर्जीज भी आप दोनों में से किसी एक की तरफ से रह सकती हैं। और देखिए ये इमेच्योर एनर्जीज थोड़ा सा ओवर प्रैक्टिकल, ओवर रियलिस्टिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, थोड़ी एक जिद, एक स्टबन वाली एनर्जीज ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं, थोड़ा सा मनी, करियर, प्रोफेशनल फ्रंट से लेकर एक इमेच्योर एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं। कभी-कभी होता है ना कि हम बहुत स्टेबल होना चाहते हैं अपनी लाइफ में, स्टेबल होना is not the right thing, stability चाहते हैं मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से, और हमें लगता है कि जब तक वो एक स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी मटेरियलिस्टिक चीज़ों की तरफ से तब तक आगे नहीं बढ़ना है। तो देखिए इस तरीके का एक सिनेरियो कुछ Pile 3 के लिए रह सकता है। और ब्रॉडर लेवल के लिए अगर मैं देखूं तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक चीज़ें भी एक रीज़न रहती हुई दिख रही हैं। और फिर से कहूँगी एक्सटर्नल फैक्टर्स, जैसे कोई तीसरा इंसान हो गया या फिर you know religion, society हो गई, या हो सकता है कि किसी ने मैनिपुलेट किया आपको या आपके partner को और वो इन्फ्लुएंस हो गए, आप इन्फ्लुएंस हो गए, इसकी वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई और बहुत कन्फ्यूजन भी आप दोनों के बीच में रहा होगा, जिसकी वजह से ये एक breakup हुआ, ये एक दूरी आप दोनों के बीच में आई। बहुत होपलेस, बहुत हेल्पलेस फीलिंग भी पाइल थ्री आपको रही होगी। हालांकि देखिए आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, क्योंकि आप देख रहे हैं आपके लिए ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है और बहुत मुश्किल से आपने अपने आप को इस होपलेस हेल्पलेस वाली एनर्जीज में से निकाला होगा। लेकिन फिर भी you know इस टाइम पे आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है पाइल थ्री कि इमेच्योरिटी की वजह से सब कुछ ख़त्म हो गया, सब कुछ ख़राब हो गया। थोड़ा सा मैच्योरिटी से चीज़ों को डील किया होता, जो भी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस थे, जो भी एक्सटर्नल सिचुएशंस थी, उनको अपने ऊपर हावी नहीं हो-, होने दिया होता। थोड़ा अगेन मैं कहूँगी मैच्योरिटी रखी होती तो चीज़ें ठीक रहती। और इसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा आप सोच रहे हैं और कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसा लग रहा है कि अगर आप इसी तरीके से आगे बढ़ते रहे तो फिर आप बहुत परेशान हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा एक डिप्रेसिव सी एनर्जीज़ में आप चले जाएंगे। हो सकता है कि रात को आपको नींद भी ना आए। तो कहीं बहुत इन्हीं सब चीज़ों के बारे में भी सोचते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो आपके partner के लिए यहाँ पे एक्सपीरियंसिंग का कार्ड कहता है कि उन्होंने पॉज लिया हुआ है और अभी हाल फिलहाल वो एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेने के मूड में रहते हुए दिख रहे हैं। अभी वो सिर्फ फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं या फिर लॉन्ग टर्म गोल्स बना रहे हैं और लॉन्ग टर्म गोल्स के बारे में सोचते हुए, फ्यूचर के बारे में ही सोचते हुए शायद वो थोड़ा सा पॉज लेना चाह रहे हैं, किसी चीज़ का इंतज़ार उनको रह सकता है। अब देखिए ये इंतज़ार सब पाइल थ्री के लिए, पाइल थ्री के partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपकी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव का वो वेट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि पेरेंट्स की रजामंदी का वेट कर रहे हैं। अब जो भी दो सिनेरियो मेरे माइंड में आए, मैंने कहा सब पाइल थ्री के partner के लिए डिफरेंट चीज़ का इंतज़ार रह सकता है। और यहाँ पे देखिए गाइडेंस का कार्ड लिटरली कहता है या तो वो किसी से गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं या फिर कोई तीसरा इस relationship में है। और देखिए कहीं ये रोमांटिक ट्रायंगल नहीं रहता हुआ दिख रहा है या फिर एक रोमांटिक तरीके से थर्ड पर्सन नहीं रहता हुआ दिख रहा है। कहीं थर्ड पर्सन या third party energy, third party energy देखिए प्रोफेशनल फ्रंट भी हो सकता है, करियर भी हो सकता है, मनी मटेरियलिस्टिक चीज़ें भी हो सकती हैं। ये एक है।
इस तरीके से कोई भी और थर्ड पार्टी सिचुएशन रह सकती है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में इश्यूज हैं। और कहीं देखिए आपके partner शायद इसी से ही रिलेटेड गाइडेंस ले रहे हैं या फिर जो भी थर्ड सिचुएशन है जिसकी वजह से इश्यूज हो रहे हैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हुए दिख रहे हैं, उस चीज़ को बहुत कंसिडर करते हुए दिख रहे हैं। और हो सकता है कि यही चीज़ पाइल थ्री आपको बहुत परेशान करे, क्योंकि देखिए यहाँ पे नाइन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड और फाइव ऑफ सोर्ड्स के कार्ड्स कहीं इस relationship में एक अनफेयर एनर्जीज की भी बात करता है, कहीं you know एक बहुत एंजाइटी या फिर बहुत एक गलत तरीके से चीज़ों के होने की बात करता है और बहुत ज़्यादा आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस चीज़ को सोच रहे हैं या फिर इस चीज़ के शिकार बने हुए हैं। व्हेन आई से शिकार बने हुए हैं मतलब इस चीज़ को हावी होने दे रहे हैं। और अब देखें कि आप दोनों के बीच में आगे क्या होगा। तो देखिए कॉफिन का कार्ड एंडिंग की बात करता है और इसके हिसाब से देखिए बहुत जल्दी आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन नहीं होता हुआ दिख रहा है, बहुत जल्दी पैचअप नहीं होता हुआ दिख रहा है, चीज़ें ठीक नहीं होती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे भी देखिए वुमेन का कार्ड है, तो बहुत ज़्यादा मुझे पाइल थ्री लगता है कि कोई वुमेन है जो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस कर रही हैं और इस चीज़ को अगर पॉजिटिवली डील करा जाए, इस चीज़ को लेकर कुछ you know चीज़ों को क्लियर करा जाए, फिर से मैं कहूँगी तो हो सकता है कि आप दोनों का relationship बेटर हो जाए, क्योंकि यहाँ पे यिंग यांग का कार्ड आप दोनों के बीच में रिकंसिलिएशन की तो बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी कि outcome is positive but near future बहुत ग्रेट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और जब आउटकम पॉजिटिव होता है तो चीज़ों को पॉजिटिवली डील करके जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं, जो भी चीज़ें प्रॉब्लम क्रिएट कर रही हैं, उनको डील करके हम चीज़ों को बेटर भी कर सकते हैं। यहाँ पे बुक का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि बहुत सारी चीज़ें क्लियर नहीं है, क्लियर नहीं है इन द सेंस एक सीक्रेसी उनको लेकर रह रही है। अब कुछ के लिए हो सकता है पाइल थ्री आपने बहुत सारी चीज़ें अपने partner को नहीं बताई हैं और आप एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके partner खुल के चीज़ों को नहीं बता रहे हैं। नटशेल में देखिए आप दोनों के बीच में एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती हुई दिख रही है, या फिर जो आप अपने partner को लेकर सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, वो रियलिटी नहीं है। और कुछ के लिए भी हो सकता है जो आपके partner आपको लेकर सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, वो रियलिटी नहीं है, कुछ छुपा हुआ है, कुछ हिडन है, कुछ सीक्रेट है, कुछ मिस्टीरियस है और इसको जानना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि साथ ही वुमेन का भी कार्ड है, तो कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई वुमेन है जो बहुत एक मिसअंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में क्रिएट कर रही हैं और जिसकी वजह से आपका relationship एंड हो रहा है। और यहाँ पे देखिए अवेयरनेस का कार्ड भी कहीं बुक वाली एनर्जीज को और ज़्यादा कंफर्म करता है। अगर इस कार्ड को आप देख पा रहे हैं तो जो फिगर है वो कहीं पर्दे के पीछे से निकल रही हैं और बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें हैं जिनकी पर्दादारी है, कुछ चीज़ें हैं जिनकी राजदारी है और जब तक ये राजदारी, ये पर्दादारी नहीं हटेगी, जब तक एक ट्रांसपेरेंसी नहीं आएगी, जब तक जो भी चीज़ आप दोनों से भी हो सकता है छुपी हुई हो, आप दोनों को ही नहीं पता कि किस वजह से इश्यूज और मसले हो रहे हैं, इनको आप लोग नहीं जानेंगे, सच से खुद को नहीं वाकिफ़ करेंगे, तब तक आपके relationship में एक प्यार मोहब्बत नहीं होगा या फिर एक हैप्पीनेस जॉय मैं कह सकती हूँ नहीं होगा। अगर relationship ये ठीक हो भी गया, क्योंकि यिन एंड यांग का कार्ड कहीं रिकंसिलिएशन की बात करता है, हार्मनी की बात करता है, आप दोनों के साथ आने की बात करता है, तो अगर आप दोनों साथ आ भी गए, लॉन्ग टर्म के लिए relationship नहीं रह पाएगा, कहीं लॉन्ग टर्म के लिए आप दोनों एक दूसरे के साथ नहीं रह पाएंगे, ये मिसअंडरस्टैंडिंग्स फिर आपको अलग कर देंगी। तो यहाँ पे फिर से मैं आपको यही कहूँगी कि जिस भी चीज़ की पर्दादारी है, जिस भी चीज़ की राजदारी है, जो भी चीज़ आप दोनों को ही नहीं पता है या फिर आप दोनों में से किसी एक को दूसरे जन के बारे में नहीं पता है, इसको लेकर एक चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, एक ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी, तब तक आप दोनों के relationship में एक हैप्पीनेस नहीं रहती हुई दिख रही है। आपके सवाल का जवाब, Kya Woh Wapis Ayenge या फिर आपका रिकंसिलिएशन होगा या नहीं होगा, यस द आंसर is कि रिकंसिलिएशन होगा। हो सकता है वो वापस भी आ जाएं, चीज़ें बेटर हो जाएं, लेकिन वो आ भी गए वापस तो एक हैप्पीनेस जॉय नहीं रहती हुई दिख रही है। उसके लिए कुछ चीज़ों पे आपको वर्क करने की ज़रूरत है। तो ये था Pile 3 आप लोगों के लिए रीडिंग, और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों के जवाब मिले हैं, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।